बिस्मिल्लाइ रिमान रहीम मौजजज नाजरीन सलामून अलेकूं मैं हूँ साजीद अली हम अपने प्रोग्राम सची जिन्दगी में आप तमाम नाजरीन को कुशामदीत कहते हैं आईए प्रोग्राम का आगास करते हैं आज हमारे साथ मौजूद है जनाब डाक्टर कलबे रजा साहब आपने AMU अलीगर से केमेस्टरी में पिएजडी किया है और 26 साल DRDO की गौालियर की लैब में रिसर्च साइन्टिस रहे गौर्मेंट आफ इंडिया के रिसर्च इंसिट्यूट गुर्गाओं में 6 साल डारेक्टर रहे फिलहाल गुर्गाओं के एक रिसर्च लैब में एडवाइजर हैं आईए आज हमारा मौदू है कुरान और साइन्स उसी कानवान से डाक्टर साब से गुफ्तू करते हैं डाक्टर साब अस्सलाम वालेकुम अलेकुम अस्सलाम वरहमतुल्ह वबरकातु आउस बिल्हा और शाइत। अल्मावार ऑन्बीया वल्मुरसलिन वालिह तै्यबीन ताहरीन अल्मख्म्मूम्तिय। और सामेईन जवील इतराम बनारस के अज़ादार चैनल के जरीए जिस प्रोग्राम का आगास किया गया है मुकाबल तहसीन और काबल मुबारकबाद है इस प्रोग्राम के लिए मुझे जो मौजू दिया गया है वो है कुरान और साइंस मैं बनारस के अज़ादार चैनल का तहदिल से शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने इस प्रोग्राम में मुझे शामिल किया खास तोर से अज़त अलिम्सलिमीन आली जनाब मौलाना नदीम अज़र साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जन्हों ने मुझे दावत नामा दिया और मैं आज आपके दर्मियान औरान और साइंस पर गुफ्तूग करने के लिए हाजिरे खिद्मत हूँ अपनी इस तक्रीर के मौजू की मुनासिबत को मलूजे खातिर रखते हुए मैंने सुरह इनाम की उन सट्वी आयत के आखरी फिक्रे को सरनामे कलाम के तोर पर आप हजरात की खिद्मत में पेश करने का शरफा जिसमें खुरान एलान कर रहा है कि ला रद्बियू वला याबिसिन इल्ला फी किताब मुबीन कोई खुशकोतर ऐसा नहीं है कि जो इस रोशन किताब में बयान न किया गया हो तो जाहर है कि जब हर खुशकोतर इस किताब मुबीन में मौजूद है तो भला ये कैसे मुम्किन हो सकता है कि साइंसी उलूम इसके हाते से बाहर हो खुश्कोतर का मतलब वो खुश्कोतर नहीं है जो अमाम तोर से अपनी जबान में बोलते हैं बलके खुश्कोतर का मतलब पुरान में यही है कि सारे खुश्कोतर का मतलब पुरान में यही है उस खालिक की तरफ से कि जो खालिक कुल काइनात है जैसा कि आप तमाम हजरात को मालوم है और इसमें कोई शक नहीं है कि साइंसी उलूम ने दोर हाजिर में खातिरखा तरकी की है और मसलसल तरकी की राह पर गामजन है रोज आना एक नई तहकीक, एक नई जुस्तजू, एक नई तत्वीक हमारे सामने साइंस की आ जाती है और हम उससे फैजियाब भी हो रहे हैं हमारी रोजमर्रा की जिन्दगी में नजाने कितनी साइंसी इजादात हैं जिनको हम इस्तेमाल मिला रहे हैं खुद ये प्रोग्राम आनलाइन जो हो रहा है, ये भी साइंसी इजादात का एक करिश्मा है जिन्या के किसी कोने में भी बैठे हों, मगर साइंस की इन इजादात की वज़ा से एक दूसरे से मुखातब हो सकते हैं और एक दूसरे से गुफ्तगू कर सकते हैं आज मजलिसे भी इसी ऑनलाइन चैनल के जरीए हो रही हैं महाफिल भी ऑनलाइन चैनल के जरीए हो रहे हैं ये साइंस की इजादात का एक मिसाल हमारे रोजमर्रा की जिन्दगी में मौझूद है बेशक पुरान मजीद कोई साइंस की किताब नहीं है ये किताब अधायत है, कुरान अलान कर रहा है, कि हम किताब अधायत है, मगर अपनी जगा पर ये भी एक हकीकत है, और सही है, कि इल्मो दानाई, अक्लो दानिश, और शौुर इंसानी को बेदार करने के सिलसले में, जो किर्दार कुरान मजीद ने अदा किया है वो किसी और मजहभी किताब ने अदा नहीं किया है कुरान मजीद ने एक फलसफा पेश किया और दुनिया को सोचने का ढंग यानी way of thinking एक नए अंदास में दिया सिखाया जिस से अलूम को तरकी नसीब हुई علم عام ہو گیا قرآنِ مجید کے نزول سے یا اسلام کے آنے سے پہلے تک علوم صرف مخصوص لوگوں سے متعلق ہوا کرتے تھے لیکن اسلام نے اور خاص طور سے قرآنِ مجید نے علومِ جدید کو عام کیا اور عوام تک پہنچایا یہ قرآن کا ایک موجزہ ہے اور یہ سلسلہ مسلسل جاری اور ساری ہے سائنسی تحقیقات आज इस बात की अकासी कर रही हैं कि कुरान मजीद में 1400 बरस पहले जिन उलूम का जिक्र किया गया था जिन इनकिशाफात का जिक्र किया गया था वो आज सही साबित हो रहे हैं और कुरान मजीद मसलसल तहقीक और तद्कीक और नजर फिक्र नजर की दावत देता रहा है पूरा कुरान ऐसी आयास से भरा हुआ है जिन में दावत फिक्र नजर दी गई है जिन में तदब्बर करने को कहा गया है जिन में अकल के घोड़े दोड़ाने को कहा गया है सूर अनकबूत में परवर्दिकार आलम कुरान मजीद में इर्शाद फर्मा रहा है कि जमीन और आस्मान में नजर दोड़ाओ सूर एराफ में कह रहा है जमीन और आस्मान की तकलीक पर दोड़ करो सूर यूनुस में फर्मा रहा है कि जमीन और आसमान में नजर दोड़ाओ गरस कुरान करीम का एक अच्छा खासा हिस्सा मुशाहिद एक काइनात और इसमें गौर फिक्र की दावत पर मुश्तमिल है हम तमाम लोगों को मालूम है कि कुरान मजीद में 6600 चाचट आयते हैं ओलमा और साइसदानों का भी ये मुटतिका फैसला है कि इन आयतों मेंसे तकरीबशन साथ सौ से लेकर एक हजार आयतों तक साइसी एलूम के सिल्सले में परवर्दगार आ अलम ने नाजिल फरमाई है इन आयतों में उन साइसी एंके शाफाफाथ का जिक्र है जो बाद में होते रहे हैं और होते जा रहे हैं जाहरे है इस मुखषए से वक्त में यह मुम्किन नहीं है कर बाद में अन्तमाम जाफाइत का आपके सामने तथर्च रहा कर सकूँ लाद ह chuck चन्द मख्चोस बातों की तरफ इसारा करके आपकी जहमतों को तमाम फर्मा दूँगा तमाम कर दूँगा कुरान मजीद में सबसे पहली जो गुफ्तगू मैं लेना चाहरा हूँ वो है खिलकत काइनात के सिसले में काइनात की तखलीग की अगर बात करें तो मकबूल आम जो साइन्टिफिक नजरिया है वो है बिग बैंक ठियूरी और इस ठियूरी के मताबब ये दुनिया आगाज में बुनियादी सितारों का एक जुरमुट थी जिसकी अलाहदगी के नतीजे में कशा आले में वजूद में आई और फिर ये सिर्फ सुर्फ चांद और जमीन वगारा की शकल में तबदील हो गई ये जो आज भी साइन्स ना खिलकत काईनात के सिलसले में जिन पर यकीन करते हैं पुरान मजीद इस दुनिया के आले में वजूद में आने के सिलसले में सुर्फ अंबिया की तीस्वी आयत में जिक्र फर्मा रहा है अवलम यरल्लजीन कफरू इनस समावाते वलार्जा कानता रत्कन फफटकनाहुमा वजळालना मिनल्माई कुल शायिन है अफलायू मिनून चो लोग काफिर हो बैठे हैं क्या उन लोगों ने इस बात पर गोर नहीं किया क्या आस्मान और जमीन दोनों बसताबंद थे तो हमने दोनों को शिगाफ्ता किया और हमने हर जानदार चीज़ को पानी से पैदा किया इस पर भी ये लोग इमान नहीं लाते पुरान पाक की ये आयत और बिग बैंक थियोरी के दर्मियान मुशाबहत और हमाहंगी से कोई भी साहिब नजर शख्स इंकार नहीं कर सकता एक ऐसी किताब जो 1400 वरस पहले आई है जब खिलकत काईनात के सिलसले में ना कोई थियोरी थी ना कोई नजरिया था ना कोई साइन्टिफिक व्यूपॉइंट था 1400 वरस पहले किताब पुरान मजीद उस बिग बैंक थियोरी की तरफ इशारा कर रही है जो इस बात का यकीन दिलाती है कि खालिक काईनात और खालिक कुरान एक ही शक्सियत है एक ही हस्ती है जिसने कुरान को भी बेजा है और जिसने काईनात को खल्क किया है साइंस ना इस हमर पर मतफिक हैं कि इस दुन्या में कहकशाओं के तखलीक पाने से पहले जो माददा था वो गैसों पर बलके धूँओं पर मुझतमिल था ये बिल्कुल मतफिका साइंटिफिक रिसर्च है साइंटिफिक तहदीख है जिस पर तमाम साइंस नायकीन रखते है कुरान पाक की सुरह फुस्सिलत की ग्यार्मी आयत में एलान हो रहा है सुम्मस तवा इलस समाए वहया दुखान। वकाल लहा वलिल अर्ज वलिल अर्ज इतियातावन औ करहन कालता आताईना ताईین फिर आस्मान की तरफ मतवज्जे हुआ और वो इस वक्ट धुआ कासा था तो उसने उस से और जमीन से फरमाया कि तुम दोनों आपस में खुशी से या कराहत से रहोगे दोनों ने अर्थ की हम खुशी खुशी हाजिर हैं और आपके हुक्म के पावंद है कुरान मजीद की आया मुबारका भी बिग मैंक थियूरी की मताबकत रखती है और इस बात की शहादत देती है कि कुरान मजीद ने चौदा सो बरस पहले जो साइंसी इनकिशाफात किया था वो बात की तहकीकास से रोशन हो गया तो इस बात की मुखकम दलील है कि जो खालक काइनात है वोही खालक कुरान है हमारी जमीन के बारे में साइंसी इनकिशाफात भी मौझूदा साइंसी इनकिशाफात पुरानी आयात से एन मताबقت रखते है इप्तिदाई दौर में लोगों का यकीन था कि जमीन चिप्टी यह हमवार है लेकिन बात की साइन्टिफिक रिसर्च और साइन्टिफिक तहकीक ने थाबित किया कि नहीं जमीन चिप्टी नहीं है बलके जमीन गोल है सन 1597 में फ्रांस के एक साइन्सदा सर फ्रांसिस ने दुनिया के इर्द गिर्द चक्कर लगाया बहरी चक्कर लगाने के बाद ये थियूरी पेश की कि जमीन चिप्टी नहीं बलके गोल है कौ Барان मजीद की कम से कम दो आयते ऐसी है जो इस बात की तव इशारा की तरफ इशारा फर्मा रही है सुर उख्मान की 29 आएत में इशाद हुरा है क्या तुमने नहीं देखा कि अल्ला रात को लाता है दिन के हिस्से में और दिन करता है रात के हिस्से में पुराण की आयत वाजिए दलालत कर रही है कि दिन और रात जिस अंदाज से उनके बनने का इजहार किया गया है बयां किया गया है उससे ये बात वाजिए हो जाती है कि जमीन चप्टी नहीं हो सकती बलके जमीन गोल है अगर इसाय मुबारिका पर गोर किया जाए तो ये बात रोज रोशन की तरह वाज़ हो जाती है कि जमीन गोल है सुरह जुम्र में इर्शाद हो रहा है पांचनी आयत में उसने आस्मान और जमीन हक बनाए रात को दिन पर लपेटता है और दिन को रात पर लपेटता है यहां इस आयत में फिर लपेटने का लफ़ इस बात की वजाहत कर रहा है कि जमीन गोल है जमीन चिप्टी नहीं हो सकती है यह लपेटना उसी सूरत में मुम्किन है जब जमीन गोल हो जदी साइन्टिफिक रिसर्च के मताबिक ना जमीन चिप्टी है ना जमीन मुकमल तोर से गोल है बलकि यह अगर आप इंटरनेट पर गूगल सर्च में जाएं तो आपको हीडिंग मिलेगी दा आर्थ इस एक शेप्ट कॉलन नासा वैलिडेट्स कुरान कैसे वैलिडेशन हुआ कुरान का इसलिए के कुरान ने चौदा सो वरस पहले सूर नाजियात की तीस्वी आयत में इर्शाद किया और उसके बाद जमीन पहलाई अंडे की शकल में दहाहा के मानी अरबी लोगत में शुतर मुर्ग के अंडे के है तो गुया जमीन शुतर मुर्ग के अंडे की शकल में परवर्दिगार अलम ने फैलाई है और उसके बाद इर्शाद हो रहा है और खुदा ही ने तुमारे ले जमीन को फर्श बनाया ताकि तुम उसके बड़े बड़े कुषादा रास्तों पर चलो और फिरो तो उसने अंडे की शकल की तो बनाया है मगर इतनी कुषादा बनाया है कि उस पर तुम रास्ते बना सकते हो और उन रास्तों पर चलने फिरने की सलाहियर तुमें अता की है तो ये चौदा सो बरस पहले जमीन का अंडे की शकल में होना ये ऐसी हकीकत है जिसको आज साइन्टिफिक रिशेप्स ने जदी तहकीकात ने सही साबित कर दिया है जमीन के अलावा चांद और सूरज की मतालिक भी पुरान मजीद में बहुत सी आयात मौजूद है जो मौजूदा साइनसी इनकिशाफात से मताबिकत रखती है अरसे दरास तक यूरपी फिलासफर्स और साइनसना इस समर पर यकीन लगते थे जाकित है और तमाम अजरा में फलकी बशमूल सूरज उसके गिर्द गिर्द चक्कर लगा रहे हैं या भूम रहे है सन पंदरा सो एक की सिस्वी में कोपर निकस नाम के एक साइनस ने साइन्टिस्ट ने एक नए नजरीया एक नए थियूरी पेश की जिसके तहत सूरज को निजाम शम्सी के वस्त में साकित करार दें आम सैयारे उसके इर्द गिर्द गर्द थियूरी के मताबिश नो साइनस ना कि अजरा में फलकी न सिर्द के गिर्द गूम रहे हैं बलके वो अपने महवर पर भी अपने मदार पर भी बैजवी मदार में सूरज के गृद घूमते हैं बलके वो अपने महवर पर भी घूमते हैं वोया 1609 इस्वी और उसके बात तक साइंस दानानों का ये नजरिया था कि सूरज साकित है कि सूरज भी अपने महवर पर गर्दिश कर रहा है और तमाम अजरा में फलकी उसके इर्द घूम रहे हैं खुरान मजीद ने चौदा सो वरस पहले सूरह अंबिया की तीस्वी आयत में एलान किया सूरह अंबिया में एलान किया वहुवाल्जी खलक ल्लैल वन्नहार वश्शमस वन्कमर कुलून फी फलक यस्भववववन इस मफ्हूम की एक और आयत सूरह यासीन की चालीसमी आयत है लश्शमस यंबगी लहा अं तुद्रेक ल्कमर वलललैल साबक न्नहार वकुलून फ पहुंचता कि चांद तो पकड़े और आए बलके हर एक अपने घेरे में पैर रहा है यह पैरने का लफ्स भूमने का लफ्स इस बात की दलालत कर रहा है कि चौदा सो परस पहले पुरान ने वो थियूरी पेश कर दी थी जिसको आज साइंस ना सही साबिद करने की कोशिश कर रहे हैं यहीं सूरज भी घूम रहा है और उसके इर्द गिर्द तमाम अजनाम फल की गर्दिश कर रहे हैं कोई भी इनसान कुरानी आयात के इनकिशाफात पर हैरान हुए बगए नहीं रह सकता और यह सोचने पर मजबूर होना पड़ेगा कि कुरान पाक में मौजूद सा पर चश्मा क्या है और आने मजीद में सिर्फ निदा में शमसी का ही जिक्र नहीं है बलके साइंस के दूसरे शोपों से मुतालिक भी बहुत सारे इनकिशाफार मौजूद हैं और से दरास तक एटम को माद्दे की सबसे चोटी एकाई माना जाता था अदीम अरब भी इसी बात के इसी थियोरी पर यकीन रखते थे अरबी अलफाज जर्रा आम तोर पर एक एटम के लिए इस्तेमाल होता था लेकिन आज की जदीद साइंस ने इस पुरानी एटामिक थ जर्रों से चोटे चोटे पार्टिकल से मिल कर बना है आएस से चोदा सो बरस पहले कुरान मजीद सुरह सवा की तीसरी आयत में इरिशाद फर्मा रहा है याए मुबारका आलि में कुल होने की खबर के साथ साथ ये भी बता रही है कि खुदा हर चीज से बाखबर है बशमूल जो कुछ जर्रे यानि एटम में चोटा है या बड़ा है एटम से चोटा है या बड़ा है या आयत बखुबी समर पर दलालत कर रही है कि जर्रा या आटम से चोटी भी कोई चीज है इरिशाद और रहा है वला असगरो मनजालका वला अकबर चोटी भी कोई चीज मौजूद है और बड़ी भी चीज़ें मौजूद है उन सब से अल्ला वाकिफ है तो ये जदीद साइंस के इनकिशाद के आयने मताबिक है कि परवर्दिगार आलम ने आटम से चोटी चीज़ों को भी खल्क किया है और आटम से बड़ी चीज़ों को यानि माद्दे को भी खल्क किया है हमारी जिन्दगी के लिए एक बहुत ही अहम साइंसी तहकीख है पानी का चक्कर या जिसको वाटर साइकल कहा जाता है खदीम जमानों में लोग जेर जमीन जो पानी था उसके बारे में किसी को मालुम नहीं था कि ये पानी कहां से आता है कैसे आता है लेकिन आज हम जानते हैं कि बारिश का जो पानी जमीन में जजब हो जाता है वही जेर जमीन जमा हो जाता है और जेर जमीन जो पानी मौजूद है उसका बाइस बनता है सन 1580 में बरनार्ड नामी साइंटिस्ट ने वाटर साइकल का कॉंसेप्ट या नजरिया पेश किया था जिसके मताबिक किस तरह समंदरों का पानी सूरची गर्मी से बुखारात में तबदील होता है और कैसे ठंडा होकर बादलों की शकल में अफ्तियार करता है बादल की अंदूरूनी हरकात की वज़ा से वो उबर उठते हैं और बतर बारिश नीचे गरते हैं ये पानी नदी नालों की सूरत में एकठा होता है और वापस समंदरों में मिल जाता है और इस तरह ये वाटर साइकल चलती रहती है पुरान करीम की कई आयतों में परवर्दिगार आलम ने इस वाटर साइकल का तस्किरा किया है क्या तुमने नहीं देखा कि अल्ला ने आसमान से पानी उतारा फिर उससे जमीन में चश्मे बनाए फिर उससे खेती निकालता है कई रंगत की सूर रूम की 24 बाइसवेशगी आयत में इर्शाद हो रहा है और आयतों उससे जमीन को जिनधा करता है उसके पीछे बेशक उसमे निशानियां हाँ अकल वालों के लिए तो जाहरे Queren of il Damonगत की आयते अकल वालों के लिए हैं बद अकलों के लिए नहीं हैं सुरह रोम की 24 वी आयत में इरिशाद हो रहा है सुरह मुमिनून की 28 वी आयत में इरिशाद हो रहा है और हमने आस्मान से पानी उतारा फिर उसे जमीन पर ठहराया और बेशक हम उसके ले जाने पर गादिर है सुरह हुजर की 22 वी आयत में इरिशाद हो रहा है हमने हवाएं भेजी बादलों को बारवर करने के लिए और हमने आस्मानों से पानी उतारा पिर वो तुम्हें पीने को दिया वाटर स्राइल स्किल से मतालिक और भी पुरान मजीद में बहुत सारी आयते हैं मगर दामने वक्त में गुंजाइश नहीं है कि मैं उन आयतों के सिलसले में और तस्किरा करूँ पुरान के इन साइनसी इनकिशाफात के लावा और भी बहुत से उलूम है जिन पर पुरान ने रोशनी डाली है जिनका पुरान मजीद की आयतों ने इनकिशाफ किया है जैसे इनम अर्जियात है समंदरी ओलूम है इनम नवातात है Copy भौटनी है इनम हैवानियात है जालजी है इनम अदिवियात या niet मेडिसिंज है और इनम्षयाट यांई खुद इनसान की जिन्दगी से मतालित उसकी नश्वण माश मतालि cier Storm Day Monts ही होने पर भी दलालत करती हैं यह आयतें कुरान मजीद की जो इनकिशाफात हैं वो अल्ला की खलाकियत और अलूजियत पर भी दलालत करती हैं और कुरान के इस दावे की सरासर वजाहत करती हैं कि ला रग्बिम वला याबे सिनिल्ला फी किताब मुबीन जिसको मैंने सरनाम किलाम के तौर पर आपकी खिबत में पेश किया था दुनिया का कोई इल्म ऐसा नहीं है कि जो कुरान मजीद में मौजूद नहो परवर्दिगार आलम से आफिरे कलाम में मैं एक बार फिर बनारस के अज़ादार चैनल का शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका फरहम किया मैं वर्दबारगाए हदियत में दौागों हूँ कि हमारे इस छोटी सी पेशकष को शरफ कुबूलियत अता हो वतकबल मिन्ना इनका अंतस्समियूल अलीम शुक्रिया बहुत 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 शुक्रिया नाजरीन आप सुन रहते हैं जनाब डाक्टर कल्बे रजा सहाब को इन्शालला कल फिर रात आठ बजे इसी प्रोग्राम सची जिन्दगी में बनारस के अददार यूटूब चैनल पे नए मौज़ों के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए खुदा हाफिज